नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel पर। मैं हूं आपका दोस्त वनरक्षक राजन SANODIYA। देखिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम सॉल्व करने वाले हैं सामान्य विज्ञान के 25 अति महत्वपूर्ण प्रश्न और इन प्रश्नों को सॉल्व करने के बाद दोस्तों आप ये आकलन कर पाओगे कि कौन से टॉपिक से क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, और किस प्रकार के क्वेश्चन आते हैं, तो आपको किस स्तर की तैयारी करना है। और दोस्तों मैं आपको एक बार फिर आज कहना चाहूंगा कि याद यदि आप मेरे ऊपर थोड़ा सा भी विश्वास करते होगे, क्या यदि आप मेरे ऊपर थोड़ा सा भी विश्वास करते होगे तो मैं कह रहा हूं दोस्तों पक्का जी करके, जैसे बचपन में हम लोग गोली नहीं खाते तो हमारी माँ कहती है कि बेटा पक्का जी करके गोली खा लो, तो दोस्तों मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि एक बार पक्का जी करके आप कक्षा सात से लेकर कक्षा दस तक की एनसीईआरटी की साइंस पढ़ लो, ठीक है। क्या कह रहा हूं मैं, कक्षा सात से लेकर कक्षा दस, मतलब सातवीं आठवीं नौवीं दसवीं की साइंस पढ़ लो भाई। यदि आपने पढ़ लिए तो आपका जीवन का भला हो जाएगा, और नहीं पढ़े आप लुसेंट या अदर बुक में भटकते रहे तो आप अपने पैर पे कुल्हाड़ी मार रहे हो, और मैं इसके बाद कुछ नहीं कहना चाहूंगा। आप मेरी इस बात पे भरोसा कर लो बस दोस्तों साइंस में कि आपको सातवीं आठवीं नौवीं दसवीं की एनसीईआरटी किसी भी कंडीशन में पक्का जी करके, पक्का जी करके मतलब दोस्तों यदि आपका पढ़ने का मन हो तो भी और नहीं हो तो भी उसको पढ़ना ही पड़ेगा, ये परम सत्य है। चलो शुरुआत करते हैं क्वेश्चन की, ठीक है। और ये जो वीडियो है दोस्तों ऐसा नहीं है, मैंने क्या हुआ दोस्तों व्यापम में जितने भी General Science के क्वेश्चन पेपर देखा सभी का आकलन किया हूं, एक भी जगह मुझे अगर एनसीईआरटी के बाहर क्वेश्चन देखने को मिल जाए तो नहीं मिलता, एक भी जगह, ठीक है। सारे पेपर देख लिए मैंने, ग्रुप टू, सब ग्रुप फोर, ठीक है, पटवारी, ठीक है, पटवारी में तो साइंस नहीं आती थी, mp forestguard, और जितने भी एग्जाम दोस्तों मैंने जहां भी देखा तो सिर्फ सिर्फ और सिर्फ मुझे एनसीईआरटी से ही क्वेश्चन मिले साइंस के, General Science के, ठीक है। चलिए शुरुआत करते हैं क्वेश्चन नंबर एक की। क्वेश्चन नंबर एक है, सोडियम और पोटेशियम धातु जो बहुत अधिक अभिक्रियाशील होते हैं रखे जाते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, मैंने कई बार आपको पढ़ा चुका हूं ये क्वेश्चन, ठीक है। जब मैंने आपको रासायनिक अभिक्रियाएं और धातु अधातु वाला चैप्टर पढ़ा रहा था डिटेल में, वहां आपको ये टॉपिक, ये वाला क्वेश्चन बताया था कि सोडियम और पोटेशियम धातु जो बहुत अधिक अभिक्रियाशील होते हैं रखे जाते हैं, तो याद रखना दोस्तों मिट्टी के तेल या केरोसिन में रखे जाते हैं। अब क्यों रखे जाते हैं भाई, देखो पहली चीज तो याद रखना दोस्तों, सोडियम और पोटेशियम दोनों धातु क्या है, बहुत अधिक अभिक्रियाशील हैं, तो इनको हम मिट्टी के तेल में क्यों रखते हैं, इनको हम वायु माने कि खुला भी छोड़ सकते हैं वायु के साथ, ठीक है, या फिर पानी में भी रख सकते हैं। तो याद रखना दोस्तों वायु के साथ क्या होता है दोस्तों, ये आग पकड़ लेते हैं, क्या कर लेते हैं, आग पकड़ लेते हैं वायु के साथ। मतलब दोस्तों इनको यदि हम खुला छोड़ देते हैं तो ये क्या पकड़ लेते हैं वायु के साथ, वायु के साथ आग पकड़ लेते हैं। और जल के साथ दोस्तों क्या करते हैं, ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया करते हैं। दोस्तों मैंने ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया और ऊष्माशोषी अभिक्रिया दोनों आपको बहुत अच्छे से पढ़ा चुका हूं। ऊष्माक्षेपी में क्या होता है, ऊष्मा निकलती है, और ऊष्माशोषी में क्या होती है, ऊष्मा ग्रहित, ऊष्मा शोषित होती है, ठीक है। तो याद रखना दोस्तों हमें क्या करना है, जल के साथ जब हम इसको रखते हैं सोडियम पोटेशियम को, तो ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया होती है, जिसके कारण क्या होता है दोस्तों, हाइड्रोजन गैस निकलती है। क्या निकलती है, हाइड्रोजन गैस निकलती है, और ये भी क्या हो जाती है, प्रज्वलित हो जाती है या आग पकड़ लेती है, ठीक है। तो याद रखना दोस्तों, इसलिए सोडियम और पोटेशियम धातु को क्या होता है, मिट्टी के तेल में रखा जाता है।
देखिए दोस्तों, अगर देखिए मैं अभी आपको कम से कम 500 क्वेश्चन सॉल्व कराऊंगा, ठीक है, ओल्ड क्वेश्चन पेपर के। अगर आप 500 क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं और जो मैं बोलता हूं उसको ध्यान से भी सुनोगे ना दोस्तों, तो आपको 50% क्वेश्चन इन्हीं में से रिपीट मिलेंगे। कहने का मतलब दोस्तों इन्हीं में से, इन्हीं में से मतलब इन्हीं टॉपिक से आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है, क्योंकि टॉपिक कहां से लाएंगा, पूरा एनसीईआरटी के टॉपिक तो खत्म हो चुके हैं पहले पेपर बना बना के व्यापम वालों के, अब कहां से क्वेश्चन आएंगे, तो इन्हीं टॉपिक से नए नए क्वेश्चन बनेंगे। इसलिए दोस्तों आप पढ़ते रहो, ठीक है। जैसे ये क्वेश्चन धातु और अधातु टॉपिक से लिया गया है कक्षा 10 की एनसीईआरटी का, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कुछ लल्लन टॉप प्रश्न है दोस्तों, ठीक है, मैंने इंक्लूड किया है। जैसे कमरे के ताप पर द्रव धातु कौन सी होती है, तो कमरे के ताप पर द्रव धातु दोस्तों मरकरी होती है, जिसे पारा भी कहते हैं, और इसका जो चिन्ह होता है दोस्तों इसको एच जी से डिनोट करते हैं। किससे डिनोट करते हैं, एच जी। पारा, मरकरी को पारा कहते हैं और एच जी से इसका संकेत है। एच जी का मतलब होता है दोस्तों हाइड्राजिरम। क्या होता है, हाइड्राजिरम। कमरे के ताप पर द्रव अधातु की बात कर रहा है, धातु की बात हो गई दोस्तों तो मरकरी, और अधातु की बात कर रहा है दोस्तों तो ब्रोमीन। क्या होता है, ब्रोमीन, इसको बी आर से डिनोट करते हैं। किससे डिनोट करते हैं, बी आर से डिनोट करते हैं। कमरे के ताप पर द्रव धातु की बात करें तो मरकरी, पारा, और द्रव अधातु की बात करें दोस्तों तो ब्रोमीन होती है। नेक्स्ट दोस्तों, कमरे के ताप पर द्रव धातु है, हो गया है ना। चलिए अगर मैं आपसे पूछ लूं दोस्तों कि धातु जिन्हें आसानी से चाकू से काटा जा सकता है, बिल्कुल ये क्वेश्चन आएगा, ठीक है। धातु जिन्हें आसानी से चाकू से काटा जा सकता है तो याद रखना दोस्तों सोडियम जिसे Na से डिनोट करते हैं, लिथियम Li से डिनोट करते हैं और पोटेशियम K से डिनोट करते हैं। मतलब सोडियम, लिथियम और पोटेशियम, तीन धातु ऐसी होती है दोस्तों, इतनी मुलायम होती है इनको आसानी से चाकू से काट सकते हैं। ऊष्मा की सबसे अच्छी चालक धातु कौन सी होती है, तो याद रखना दोस्तों ऊष्मा की सबसे अच्छी चालक धातु होती है चांदी। क्या होती है, चांदी, जिसे सिल्वर भी कहते हैं। क्या कहते हैं, चांदी, जिसे सिल्वर कहते हैं। और दूसरी होती है दोस्तों कॉपर। क्या होती है, कॉपर, जिसे तांबा कहते हैं, ठीक है। तो ऊष्मा की सबसे अच्छी चालक धातु चांदी और दूसरी कॉपर। चांदी को सिल्वर भी कहते हैं और कॉपर को तांबा भी कहते हैं। अगर मैं आपसे पूछूं कि ऊष्मा की कुचालक धातु कौन सी होती है, तो याद रखना दोस्तों एक होती है lead, lead plumbum Pb, lead plumbum Pb, इसका इसको पीबी से डिनोट करते हैं, लेड प्लम्बम पीबी होता है, ठीक है। और एक होता है दोस्तों मरकरी, यह होती है ऊष्मा की कुचालक धातु है, ठीक है। अगर मैं पूछूं सबसे अधिक आघातवर्ती धातु कौन सी होती है, तो याद रखना दोस्तों सबसे अधिक आघातवर्तनी धातु, आघातवर्तनीता का मतलब यह होता है जिनको पीट कर दोस्तों चादर बनाया जा सकते हैं, चद्दर बनाया जा सकते हैं। तो सबसे अधिक आघातवर्तनी धातु होती है दोस्तों सोना। क्या होती है, सोना। सोना का संकेत होता है दोस्तों एयू, सोना ओरम एयू, ठीक है। और दूसरी होती है दोस्तों चांदी, चांदी को कहते हैं दोस्तों सिल्वर, इसको कहते हैं अर्जेंटेनम, ठीक है। इसका फार्मूला चांदी को एजी से भी डिनोट करते हैं, ठीक है। आप सुनते रहो भाई, सारे फैक्ट मैंने जब डिटेल में पढ़ा रहा था तो वहां बता चुका हूं। सबसे अधिक तन्य धातु कौन सी होती है? तन्य मतलब तन्नाना, जिसको खींच के तार बनाया जा सके। तो याद रखना दोस्तों सबसे अधिक तन्य धातु होती है सोना। क्या होती है? सबसे अधिक तन्य धातु सोना होती है, ठीक है। इसके बाद दोस्तों अगर आपसे पूछूं धातु जो मुक्त अवस्था में पाई जाती है, तो याद रखना दोस्तों सोना होती है एक, और दूसरी होती है प्लेटिनम। ये धातु दोस्तों मुक्त अवस्था में पाई जाती है। कैसी पाई जाती है? मुक्त अवस्था में पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है धमनियों का मुख्य कार्य है। दोस्तों मैंने आपको ये क्वेश्चन भी कई बार पढ़ा चुका हूं कि धमनी का मुख्य कार्य क्या होता है। एक होती है धमनी और एक होती है शरीर शिरा।
देखिए दोस्तों, हमारा जो शरीर होता है ना, ठीक है, पहली चीज तो याद रखना, हमारा जो शरीर होता है इसमें वाहन तंत्र के तीन घटक होते हैं, हृदय होता है, एक रुधिर वाहिका होती है और रुधिर होता है। रुधिर मतलब दोस्तों खून होता है या ब्लड जिसे हम कहते हैं, ब्लड कहते हैं, ठीक है। इसके बाद दोस्तों देखिए, हृदय जो होता है ना पंप की तरह काम करता है, ठीक है। रुधिर वाहिका धमनी, शिरा और कोशिकाएं होती हैं, ठीक है। ये सारी चीजें मैंने डिटेल में पढ़ा चुका हूं, ठीक। आ आपको यहाँ पर इंपॉर्टेंट चीज है धमनी और एक होता है शिरा। क्या होता है? धमनी और एक होता है शिरा। याद रखना दोस्तों, धमनी का काम क्या होता है? धमनी जो होती है दोस्तों हृदय से, हृदय से क्या करती है? शरीर के सभी अंगों तक शुद्ध ऑक्सीजन को लेकर जाती है। कौन? धमनी, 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 धम मतलब दोस्तों धम, ठीक है, नी मतलब नीचे, ऊपर से नीचे। हृदय से शरीर के सभी अंगों तक ऑक्सीजन को लेकर कौन जाती है? धमनी। और शिरा मतलब दोस्तों नीचे से ऊपर, मतलब दोस्तों अशुद्ध रक्त जो रहेगा उसको कहाँ लेकर जाएंगी? हृदय तक लेकर जाएंगी। कौन होती है वो? शिरा होती है, जिन्हें बीन्स कहते हैं। क्या कहते हैं? वीन्स कहते हैं अंग्रेजी में। और धमनी को कहते हैं आर्टरीज, ठीक है। देखिए, हृदय से शरीर के सभी अंगों तक, हृदय से शरीर के सभी अंगों तक मतलब ऊपर से नीचे तक कौन ले जाता है? ऑक्सीजन युक्त रक्त है, ये ले जाती है आपकी धमनी। कौन ले जाती है? धमनी, जिसको आर्टरीज कहते हैं। और विभिन्न अंगों से हृदय तक डीऑक्सीजनेटेड, डीऑक्सीजनेटेड मतलब दोस्तों अशुद्ध रक्त को शुद्धिकरण के लिए लाती है कौन? शिरा, जिसे बीन्स कहते हैं। क्या कहते हैं? बीन्स कहते हैं या शिरा कहते हैं, ठीक है। क्लियर? मैं बोलता क्लियर हूं, यदि लिखा हुआ आपको समझ में नहीं आएगा दोस्तों तो आप सुनते रहो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ठंडी हवा जो ठंडी हवा जो भूमि से समुद्र की ओर चलती है इसका कारण होती है। तो याद रखना दोस्तों, ठंडी हवा जो भूमि से समुद्र की ओर चलती है उसे थल समीर का कारण होती है। किसका कारण होती है? थल समीर का कारण होती है। क्या? ठंडी हवा जो भूमि से समुद्र की ओर चलती है ये थल समीर का कारण होती है। और ये क्या है? थल समीर और समुद्र समीर, ये संवहन का उदाहरण है। ऊष्मा का चालन दोस्तों याद रखना हमेशा गर्म वस्तु से ठंडी वस्तु के होता है और तीन तरह से होता है, चालन, संवहन और विकिरण। तो ये थल समीर और जो समुद्र समीर होता है दोस्तों ये संवहन के ही उदाहरण होते हैं, ठीक है। तो याद रखना ठंडी हवा जो भूमि से समुद्र की ओर चलती है उसे थल समीर कहते हैं। और याद रखना दोस्तों क्या होता है, स्थल से ठंडी वायु समुद्र की ओर बहती है। क्या? स्थल से वायु समुद्र की ओर बहती है। बहुत अच्छे से ध्यान रखना, स्थल से ठंडी वायु समुद्र की ओर बहती है तो उसे कहते हैं थल समीर। क्या कहते हैं? थल समीर, ठीक है। और समुद्र की ओर से आने वाली वायु को कहते हैं, इसे समुद्र की ओर से आएगी जब दोस्तों तो उसे कहेंगे समुद्र समीर। क्या कहेंगे? समुद्र समीर। और थल समीर के बहने का समय क्या होता है दोस्तों, तो याद रखना थल समीर जो होती है दोस्तों रात में बहती है और समुद्री समीर जो है दोस्तों दिन में बहती है। याद रखना थल समीर रात में बहती है और समुद्री समीर कब बहती है? दिन में बहती है, ठीक है। तो बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है, याद रखना, ये क्वेश्चन पूछा गया था। निम्नलिखित ग्रह पूर्व से पश्चिम की ओर घूर्णन करते हैं। याद रखना दोस्तों, सबसे इंपॉर्टेंट चीज याद रखना कि दो ग्रह हैं, वीनस और यूरेनस। वीनस को दोस्तों कहते हैं शुक्र और यूरेनस को क्या कहते हैं? यूरेनस को कहते हैं नेपच्यून। क्या कहते हैं? नेपच्यून। यूरेनस को कहते हैं नेपच्यून, ठीक है। नहीं, अरुण वरुण या यूरेनस नेपच्यून, ठीक है। तो याद रखना यूरेनस मतलब अरुण, अरुण भी कहते हैं इसको, अरुण वरुण यम होता था ना, अरुण, ठीक है। तो याद रखना शुक्र और यूरेनस मतलब अरुण ग्रह ऐसे ग्रह होते हैं दोस्तों जो कैसे जो कैसे घूर्णन करते हैं, पूरब से पश्चिम की ओर घूर्णन करते हैं। बाकी दोस्तों सभी क्या करते हैं, पूरब से पश्चिम, पश्चिम से पूर्व की ओर करते हैं। आपको पता है ना पृथ्वी कहां से कहां घूर्णन करती है, तो याद रखना दोस्तों कहां से कहां करती है, पश्चिम से पूरब की ओर घूर्णन करती है, ठीक है।
अच्छा, ये वाला कॉन्सेप्ट तो आप समझ गए, ठीक है। अगर आपसे कभी कोई पूछ रहे दोस्तों कि वामावर्त, ठीक है, या फिर दक्षिणावर्त, तो फिर आप क्या करोगे, ठीक है। तो याद रखना दोस्तों, याद रखना शुक्र ग्रह जो वीनस होता है और यूरेनस, मतलब दोस्तों यूरेनस जो है ये याद रखना ये पूर्व से पश्चिम की ओर घूर्णन करते हैं, मतलब दक्षिणावर्त करते हैं। कैसा? दक्षिणावर्त मतलब दोस्तों क्लॉकवाइज, ठीक है, और बाकी एंटी क्लॉकवाइज मतलब वामावर्त, ठीक है। तो याद रखना इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक बल्ब में एक पतला तार होता है जो जलता है जब उसमें धारा का प्रवाह होता है, इसे कहते हैं, तो याद रखना फिलामेंट कहते हैं। क्या कहते हैं? फिलामेंट। और बल्ब का फिलामेंट किस धातु का बना होता है? तो टंगस्टन का बना होता है। किसका बना होता है? टंगस्टन का। क्यों? क्योंकि इसका गलनांक बहुत अधिक होता है, ठीक है, और प्रतिरोधकता भी इसकी बहुत अधिक होती है, रेजिस्टेंस भी इसका क्या होता है, बहुत अधिक होती है, रेजिस्टिविटी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह लघुत्तम समय अंतराल जिसे समान रूप से उपलब्ध घड़ियों से मापा जा सकता है। तो याद रखना आपकी घड़ी देख रहे हो ना, उससे क्या नाप सकते हो? ज्यादा से ज्यादा समय, सेकंड नाप सकते हो ना। सिंपल सा क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। छह से आठ साल की उम्र के बीच बच्चों के जो दांत गिरते हैं उन्हें क्या कहते हैं? तो भाई दूध के दांत कहते हैं, ठीक है। ये बताने की चीज है क्या, दूध के दांत कहते हैं। लेकिन याद रखना दोस्तों ये सारे क्वेश्चन एनसीईआरटी में लिखे हुए हैं, ठीक है। ये सारे क्वेश्चन एनसीईआरटी में लिखे हैं, ज्यादा टेक्निकल नहीं पूछता वो आपसे, ठीक है। जो क्वेश्चन जो चीज एनसीईआरटी में लिखी है वहीं से क्वेश्चन पूछता है, ठीक है। दूध के दांत छह से आठ साल के बच्चे के जो गिरते हैं दूध के दांत कहते हैं। और कितनी उम्र तक गिरते हैं? आठ की उम्र तक गिरते हैं। एक बार गिर गए तो फिर दूसरे दांत आते हैं, उसके बाद गिरेंगे तो फिर दोबारा नहीं आएंगे। मतलब दोस्तों दूध के दांत के बाद क्या होते हैं? स्थायी दांत आ जाते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं भाई। पेरिस्कोप एक यंत्र है जो इसका प्रयोग करता है। तो याद रखना दोस्तों पेरिस्कोप जो होता है समतल दर्पण का उपयोग करता है। किसका उपयोग करता है? पेरिस्कोप समतल दर्पण का उपयोग करता है। और एक ऐसा यंत्र होता है दोस्तों जो पनडुब्बी वगैरह में लगा रहता है, ठीक है। तो इससे क्या होता है, जो अपारदर्शी वस्तु होती है ना उसके आर पार की चीजें देख सकते हैं हम, ऊपर नीचे की देख सकते हैं। यदि कोई भी चीज छुपी हुई है तो उसको हम देख सकते हैं, किससे? पेरिस्कोप की सहायता से। और ये समतल दर्पण के सिद्धांत पर कार्य करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं भाई, घास में मौजूद एक विशेष प्रकार का कार्बोहाइड्रेट जिसे मानव द्वारा नहीं पचा जा सकता, तो याद रखना दोस्तों सेलुलोज। क्या होता है? सेलुलोज। देखिए दोस्तों मैं आपको पता देना चाहता हूं, जो रूमिनेंट होते हैं ना, रूमिनेंट मतलब क्या होता है दोस्तों, जुगाली करने वाले। आपने आपके गैया भैंसी को देखा होगा दोस्तों, जुगाली करते हैं मतलब मुंह चलाते रहते हैं, ठीक है, और एक लाल टाइप का निकलता है, वो जुगाली करना कहते हैं, ठीक है। तो क्या होता है दोस्तों, अंदर से क्या होता है, उनके पेट के अंदर से सेलुलोज निकलता है, तो उसी का जुगाली करते हैं। तो जुगाली करने वाले दोस्तों जानवर जो होते हैं वो क्या होता है, कार्बोहाइड्रेट होता है सेलुलोज, ठीक है। ये मानव द्वारा नहीं पचा जा सकता, लेकिन दोस्तों याद रखना ये जानवरों द्वारा पचा सकता है, मतलब घास खाने वाले जानवरों द्वारा पचा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मौसम पूर्वानुमान इसका उपयोग करता है। तो याद रखना दोस्तों अधिकतम न्यूनतम तापमान भी, ये क्वेश्चन में दोस्तों ऊष्मा टॉपिक से क्वेश्चन पूछा गया कक्षा सात की एनसीईआरटी से। मैं आपको बता सकता हूं दोस्तों कि जो कक्षा सातवीं की एनसीईआरटी है उसका जो टॉपिक है ऊष्मा मतलब हीट, उससे तीन क्वेश्चन आए हैं इस सेट में। कितने क्वेश्चन आए हैं? तीन से चार क्वेश्चन आए हैं, ठीक है। चलिए अब अधिकतम न्यूनतम तापमान का उपयोग करते हैं। अच्छा देखिए डॉक्टरी थर्मामीटर क्या होता है भाई? डॉक्टरी थर्मामीटर से हम शरीर का ताप नापते हैं, डॉक्टर नापता ना। देखिए हमारे मानव शरीर का सामान्य ताप कितना होता है, सैंतीस डिग्री सेंटीग्रेड होता है, ये बचपन से पढ़ते आ रहा है। लेकिन अगर आपसे कभी पूछ ले कि वो जो थर्मामीटर होता है डॉक्टर के पास उसमें कितने डिग्री सेंटीग्रेड से कितने डिग्री सेंटीग्रेड तक का ताप अंकित होता है, तो पैंतीस से लेकर बयालीस तक का। कितने लेकिन पैंतीस से बयालीस तक का होता है, और सैंतीस डिग्री सेंटीग्रेड का होता है एक सौ मनुष्य का ताप होता है। अगर दोस्तों प्रयोगशाला थर्मामीटर की बात करें तो इसमें दोस्तों याद रखना दस से लेकर एक सौ दस डिग्री सेंटीग्रेड तक का तापमान अंकित होता है। कितने से कितने तक? दस से लेकर एक सौ दस डिग्री सेंटीग्रेड तक का तापमान नाप सकते हैं? प्रयोगशाला थर्मोमीटर से, ठीक है। अच्छा, मौसम की रिपोर्ट किससे नापते हैं? तो अधिकतम न्यूनतम तापमानी, मैक्सिमम मिनिमम थर्मोमीटर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं भाई, सूरज की ऊष्मा हम तक किस प्रक्रिया के द्वारा पहुंचती है? ये देखिए फिर आगे ऊष्मा टॉपिक से क्वेश्चन, तो याद रखना दोस्तों विकिरण से। विकिरण में क्या होता है दोस्तों, सूर्य का प्रकाश कहां पर होता है? पृथ्वी पे। तो कोई माध्यम की जरूरत होती है क्या? नहीं होती। तो याद रखना दोस्तों इसमें किसी माध्यम की जरूरत नहीं होती। चालन में दोस्तों याद रखना, चालन में कोई ठोस वस्तु होती है तो उसके एक सिरे से दूसरे सिरे की ओर क्या होता है, ऊष्मा प्रवाहित होती है। और संवहन दोस्तों जैसे आपने देखा होगा, मान के चलो यहाँ की जल, जैसे मान के चलो कि आप किसी गाँव में रहते हो, ठीक है, और कहते हैं ना कि ठंड शीतलहर आ रही है, तो उधर से जो ठंडा मौसम होता है तो ठंडे ठंडा ठंडा, जहां से ठंडी, जैसे मान चलो हवा गुजर रही है और ठंडे स्थान से गुजरेगी तो हवा कैसे हो जाएगी, ठंडी हो जाएगी। अगर मान के चलो गर्मी है वहाँ, गर्म गर, वहाँ से लू जैसे लू गुजरती है तो वहाँ गर्म हो जाती है। तो मतलब दोस्तों संवहन से क्या होता है, द्रव और गैस में संवहन होता है, ठीक है, और विकिरण में माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है। ये सारे फैक्ट पूछे गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऊन कटाई इस प्रक्रिया को दर्शाता है। ये दोस्तों याद रखना रेशम से वस्त्रों तक एक यूनिट है दोस्तों, रेशम से वस्त्रों तक कक्षा आठ या सात की एनसीईआरटी का है, रेशम से वस्त्रों तक। इस यूनिट से क्वेश्चन बिल्कुल पॉइंट टू पॉइंट जगह से पूछा गया था। तो याद रखना दोस्तों, ऊन प्राप्त करने के लिए भेड़ों से ऊन के साथ त्वचा की पतली परत हटाना क्या कहलाता है, ऊन कटाई कहलाता है। ऊन कटाई के करने के बाद दोस्तों उसमें अभिमार्जन किया जाता है, बहुत सारी चीजें की जाती है, धोया जाता है उसको, उसमें पेंटिंग की जाती है, उसको मतलब रंजक किया जाता है और उस प्रकार से ऊन तैयार किया जाता है। अच्छा, जो भेड़ होते हैं उनके बाल क्या होते हैं दोस्तों, क्या होता है भेड़ों के बाल में क्या होती है, वायु घुस जाती है। वायु घुसने के कारण क्या होता है दोस्तों, उनको ठंडी का एहसास नहीं होता, वो गर्म वायु घुस जाती है तो वहां पर उससे क्या होता है दोस्तों, उनके शरीर की रक्षा करते हैं। इसलिए दोस्तों भेड़ों के शरीर में अधिक बाल उगते हैं। ये सारे कॉन्सेप्ट जब तक आप एनसीईआरटी नहीं पढ़ोगे तब तक नहीं सीखोगे। पुलों और गाड़ियों के निर्माण में इस्तेमाल होने वाले लोहे को मजबूती देने के लिए जिंक की कोटिंग की जाती है। भैया जहां भी जिंक की कोटिंग हो, संक्षारण से और जंग से बचने के लिए की जाती है। इसको क्या कहते हैं, यसद लेपन कहते हैं। क्या कहते हैं, जिंक की परत चढ़ाने को क्या कहते हैं, यसद लेपन कहते हैं, यसद लेपन कहते हैं, गैल्वेनाइजेशन कहते हैं। कितने बार बता चुका हूं भाई। टार्च किसका प्रयोग करती है? तो याद रखना दोस्तों, टार्च प्रयोग करती है अवतल दर्पण का। आपकी गाड़ी होती है टू व्हीलर, गाड़ी में दोस्तों दोनों दर्पण होते हैं। जहां मान के चलो आपने लाइट जलाया, सामने दिख रहा है तो अवतल दर्पण, और पीछे का जो साइड में जो आईना लगा रहता है ना, साइड ग्लास, वो उसमें उत्तल दर्पण होता है। तो याद रखना दोस्तों, उत्तल दर्पण में छोटा प्रतिबिंब बनता है, इसलिए दोस्तों इसमें वाहनों के जो पीछे का दृश्य होता है उसको देखने के लिए काम आता है। कौन सा? साइड ग्लास, ठीक है, जो साइड मिरर होता है, ठीक है। और जो टार्च मार्च होती है, हेडलाइट होती है, सर्च लाइट होती है, ठीक है। और जो हम हजामत बनवाते हैं, दाढ़ी सेविंग करवाते हैं, ठीक है, और जो दांत के डॉक्टर होते हैं, ठीक है, और जो सौर भट्टी होती है, ठीक है, उसमें सब जो है दोस्तों अवतल दर्पण का उपयोग किया जाता है। क्यों? क्योंकि दोस्तों याद रखना अवतल दर्पण में क्या होता है, प्रकाश विस्तृत होता जाता है, फैल जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, ज्वलनशील पदार्थ बड़ी शीघ्रता से आग पकड़ते हैं, ऐसा इसलिए होता है। ये दहन और ज्वाला, क्या दहन और ज्वाला टॉपिक से दोस्तों ये क्वेश्चन बिल्कुल सिंगल फैक्ट लाइन पे पूछा गया है, बिल्कुल लिखी लिखाई लाइन है कि ज्वलनशील पदार्थ जो शीघ्रता से आग पकड़ते हैं उनका प्रज्वलन ताप कम होता है। क्या होता है? प्रज्वलन ताप कम होता है, बिल्कुल सीधा सीधा लिखा हुआ है, है ना, समझाने की जरूरत नहीं है, एनसीईआरटी पढ़ोगे तो बिल्कुल बच्चों टाइप पढ़ाते हैं उसमें, ठीक है। जब मृदा में बालू के बड़े कणों का ज्यादा अनुपात रहता है, ज्यादा अनुपात, ज्यादा अनुपात, ज्यादा अनुपात, ज्यादा अनुपात मतलब दोस्तों याद रखना बालुई मृदा, बालू के बड़े कणों का ज्यादा अनुपात बालुई मृदा, मृण्मय मृदा, ह्यूमस क्या होता है, ये सारी चीजें दोस्तों आपको कहां देखने को मिलेगा, मृदा टॉपिक में मिलेगा, एनसीईआरटी की कक्षा आठ या सात है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, डब्ल्यू डब्ल्यू टी पी को विस्तृत करें, ठीक है। तो इसका है दोस्तों वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट प्लांट। क्या होता है? वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट प्लांट, ठीक है। डब्ल्यू डब्ल्यू टी पी को विस्तृत करें, वेस्ट वाटर डेवलपमेंट प्लांट, ठीक है। अवशिष्ट जल प्रबंधन में आप जाएंगे वहां मिल जाएगा। विद्युत प्रतिरोध को किससे नापा जाता है? विद्युत प्रतिरोध को ओम से नापा जाता है। किससे मापा जाता है विद्युत प्रतिरोध को? ओम को, ठीक है। रेजिस्टेंस भी कहते हैं। परिखा, चैन, ढंकली, ढेकली और राहत है। क्या है ये भाई? देखिए फसल प्रबंधन और उत्पादन, ठीक है, उस टॉपिक को पढ़ोगे तो सब बन जाएगा। सिंचाई के पारंपरिक तरीके, बिल्कुल आपसे बच्चों टाइप क्वेश्चन बनने लगेंगे। जैसे जैसे आप एनसीईआरटी पढ़ोगे बच्चों टाइप क्वेश्चन बनने लगेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, आवर्तकाल देखा, आर्तवकाल, आवर्तकाल नहीं भाई, आर्तवकाल खालिस्तान दिनों तक रहता है और मासिक धर्म चक्र को समाप्त करता है, तो याद रखना दोस्तों दो से सात दिन तक, ठीक है। आर्तवकाल मतलब समझ गए ना, आर्तवकाल दो से सात दिन तक रहता है, ठीक है। विशिष्ट सूक्ष्म जीवों का वर्णन करके बनाई गई दवा जिससे अलग अलग रोगों का उपचार किया जाता है, एंटीबायोटिक। क्या होता है एंटीबायोटिक दोस्तों? जिसमें सूक्ष्म जीवों का वर्धन करके दवा बनाई जाती है और अलग अलग रोगों का उपचार किया जाता है, ठीक है, एंटीबायोटिक कहलाते हैं। एंटीबायोटिक के नाम भी याद रखना भाई, है ना। चलिए नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन, भूजल का खालिस्तान प्रक्रिया द्वारा पुनर्भरण हो जाता है तो अंतःस्यंदन। क्या हो जाता है? अंतःस्यंदन। आप हिंदी नाम पढ़ोगे तो आपको समझ में नहीं आएगा, लेकिन भूजल का खालिस्तान प्रक्रिया द्वारा पुनर्भरण हो जाता है, और अगर इसको इंग्लिश में पढ़ो इनफिल्ट्रेशन, मतलब फिल्टर हो जाता है, अंदर जाके फिल्टर हो जाता है, तो उससे क्या हो जाता है? पुनर्भरण हो जाता है, मतलब दोस्तों शुद्ध हो जाता है, ठीक है, उसे अंतःस्यंदन कहते हैं, याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन, लाइकेन इनके बीच का सहभागी शैवाल और कवक। इस क्वेश्चन को तो दोस्तों आप सिर्फ देखोगे तो ये क्वेश्चन तो मेरे को लगता है कि जनरल General Science में हजारों बार पूछा जा सकता है, लाइकेन किसके बीच का सहजीवी संबंध है? शैवाल और कवक का, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित प्रक्रियाओं में से कौन सा भौतिक परिवर्तन का उदाहरण नहीं है, ठीक है। देखिए दोस्तों यहाँ जितने उदाहरण लिखे हुए ना, इनमें कहीं ना कहीं टेंशन है, ठीक है, इसलिए दोस्तों ये क्वेश्चन क्या हुआ है, कैंसिल हो गया था, याद रखना दोस्तों ये क्वेश्चन कैंसिल हो गया था, ठीक है। चलिए इसका मैं आंसर बताना चाहूंगा आपको। देखिए निम्नलिखित प्रक्रियाओं में से कौन सा भौतिक परिवर्तन का उदाहरण नहीं है, ठीक है। देखिए प्रकाश संश्लेषण ये एक रासायनिक परिवर्तन है, ठीक है, भौतिक परिवर्तन का उदाहरण नहीं है, मतलब दोस्तों बाकी सब रासायनिक परिवर्तन है, बस अभी भौतिक परिवर्तन है और एक क्या होना चाहिए, रासायनिक परिवर्तन होना चाहिए, ठीक है। तो प्रकाश संश्लेषण कैसा परिवर्तन है, रासायनिक परिवर्तन है। मोमबत्ती का पिघलना भी रासायनिक परिवर्तन है। पानी में नमक का घुलना और लकड़ी का टुकड़ों में कटना ये भी भौतिक परिवर्तन है, ठीक है। तो देखिए भौतिक परिवर्तन का उदाहरण नहीं है पूछ रहा है ना, लेकिन रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण इसमें ज्यादा दिख रहे हैं, ठीक, इसलिए दोस्तों ये क्वेश्चन कैंसिल हो गया था। चलिए ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं भाई। खमीर में अवायवीय श्वसन के परिणाम से बने उत्पाद हैं, तो याद रखना CO2 और अल्कोहल। क्या होता है, किण्वन की प्रक्रिया जो होती है दोस्तों, खमीर मतलब ईस्ट, ईस्ट में दोस्तों जो अवायवीय श्वसन मतलब ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में क्या होता है, श्वसन होता है, उसे क्या कहते हैं, अवायवीय श्वसन कहते हैं, ठीक है। और याद रखना दोस्तों उससे कार्बन डाइऑक्साइड और अल्कोहल बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, चलिए क्वेश्चन खत्म होगा भाई, है ना, नेक्स्ट क्वेश्चन हो गया खत्म। चलिए 25 क्वेश्चन होगा कंप्लीट। चलिए मैं आशा करता हूं आपको क्लास पसंद आई होगी। क्लास पसंद आई होगी तो दोस्तों वीडियो को लाइक करना, ठीक। इसी तरीके से दोस्तों मैं आपको 500 क्वेश्चन से कम से कम 700-800 क्वेश्चन कराऊंगा। अभी तक तो मैं लगभग लगभग बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व करा चुका हूं, लेकिन मैं आपके लिए डेली सेट बाय सेट नए नए क्वेश्चन लेकर आता हूँ। Thank you, जय हिंद, जय भारत।